UTTAR PRADESH सरकार 10 लाख करोड़ के निवेश को लक्ष्य को पूरा करने के लिए ग्लोबल इन्वेस्टर समिट का आयोजन करा रही। तमाम मंत्री विदेश दौरे पर जा रहे हैं, लेकिन विपक्ष अब लगातार उन दौरों पर सवाल उठा रहा है। संजय निषाद भी विदेश दौरे पर थे। लगातार samajwadiparty जो है आरोप लगा रही, कह रही है दिखावे से कुछ होने वाला है नहीं, आप लोगों को जमीन पर कुछ लाना होगा। कैसे देखते हैं?
जिस पार्टी को जनता ने खुद ही नकार दिया हो, जनता ने अस्वीकार कर दिया हो, ऐसी पार्टी के बयान में उनके पास बयान के अलावा रह क्या गया है। जब उनकी सरकार थी तो इस UTTAR PRADESH को उत्तम प्रदेश बनाने के लिए, क्योंकि दुनिया का नियम है कि बिना निवेश के, बिना इंडस्ट्री के रोजगार नहीं बढ़ेंगे, समृद्धि नहीं होगी और राजस्व की वृद्धि नहीं होती है। तो ऐसे में उनकी जब सरकारें थी तब क्या किया, हमारी सरकार कर रही है और निश्चित रूप से जो वन ट्रिलियन का जो इकोनॉमिक का हमने लक्ष्य निर्धारित किया उसे पूरा करेंगे। क्योंकि अभी तो मैं बधाई दूंगा मोदी जी, योगी जी को, पूरी दुनिया में जब हम लोग गए तो वहाँ के सभी इन्वेस्टरों ने बात की सराहना की कि भारत का जो और UTTAR PRADESH का जो गुड गवर्नेंस है, जो बिजनेस पॉलिसी है, जो ईजी गोइंग बिजनेस है, वन विंडो सिस्टम बनाया, और आज के दिन में जो UTTAR PRADESH के विधानसभा का परिदृश्य है वो बदल चुका है पहले से अब। और पहले क्या था, अब क्या, अब तो डॉक्टर हैं, इंजीनियर हैं, वकील हैं, ढेर सारे पीएचडी होल्डर हैं, पोस्ट ग्रेजुएट हैं, ग्रेजुएट हैं, नौजवान हैं, किसान हैं, महिलाएं हैं। ये परिदृश्य आज विधानसभा का है। तो आज के दिन UTTAR PRADESH और केंद्र के इस गुड गवर्नेंस को सराहना की और सारे इन्वेस्टरों ने उम्मीद जताई है और उन्होंने आशा किया, विश्वास दिलाया है कि निश्चित रूप से हम लोग ग्लोबल इन्वेस्टर समिट में फरवरी में
संजय जी, पहली बार मुझे लगता है कि मंत्री जो हैं वो तमाम तरीके से विदेश दौरे पर गए हैं। वहाँ पे जो लोगों की कहीं ना कहीं से UTTAR PRADESH को लेकर एक उम्मीदें थी, UTTAR PRADESH को लेकर एक विश्वास था, वो किस तरीके की बातें सामने निकल कर आई हैं?
विश्व पूरा विश्वास बढ़ा। पहले के, पहले की सरकारों के समय हमारे देश के खुद ही इन्वेस्टर दूसरे देश में जाते थे, यहाँ का रुपया जाकर दूसरे देशों में इन्वेस्ट किए हैं। आज वो खुद ही उत्साहित हैं कि यहाँ हम इन्वेस्ट करेंगे। जब इस देश के लोग खुद इन्वेस्ट करने के लिए यहाँ तैयार हैं और उनको देखकर दूसरे देशों के लोग यहाँ इन्वेस्ट करने के लिए तैयार हैं, क्योंकि वो हम लोगों ने माहौल खड़ा किया है, वो हम लोगों ने गुड गवर्नेंस दिया है, वो, वो आज के दिन में जो यहाँ का जो, भय मुक्त, भयमुक्त जो वातावरण दिया है, वो हम लोगों ने वो, वो सबसे ज़्यादा इन्वेस्ट का सबसे बड़ा प्लेटफॉर्म दिया, इसलिए तैयार है।
निकाय, निकाय चुनाव को लेकर हालांकि अभी पूरा मामला जो है वो कोर्ट में है, लेकिन विपक्ष जो है वो लगातार सवाल लगा रहा है कि ओबीसी आरक्षण के नियमों में अनदेखी हुई है। इसको कैसे देखते हैं आप?
अब न्यायालय का सम्मान करते हैं, अगर कहीं गलती होगी तो न्यायालय आदेश करेगा, उससे सुधार होगा। और न्यायालय भाई लोकतंत्र के लिए कार्यपालिका, विधायिका, न्यायपालिका जो भी आवाज़ उठती है उस पर हमारी सरकार विचार करती है, उसे दूर करती है। अब विपक्ष के पास बयानबाजी के अलावा क्या रह गया है? जनता ने जिसे अस्वीकार कर दिया हो, जनता ने जिसे दूर कर दिया हो, उसके बयानों से क्या मतलब।
एक आखिरी सवाल, शिवपाल यादव एक तरफ कह रहे थे कि मुझे एक महत्वपूर्ण पद मिलेगा पार्टी में, लेकिन अब उन्होंने कह दिया कि मुझको पद सी लालसा खत्म हो चुकी है। लगता है कि 2024 के लोकसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को डेंट पहुंचेगा?
देखिए, ये लोग ये पद प्रतिष्ठा और परिवार को देखने वाली पार्टियां हैं। पॉलिटिक्स होती है, गार्जियनशिप होती है, पब्लिक के, पब्लिक के भविष्य के, पब्लिक के पैसे का एक तरीके का अभिभावक होता है राजनीति। और कैसा हम लोगों ने सत्तर साल से अभिभावक चुना, इसके वजह से अब जनता जागरूक हो गई कि ऐसा अभिभावक नहीं चाहिए कि हमें भेदभाव हो, हमें अब वो अभिभावक चाहिए कि जो बिना भेदभाव के सभी योजनाओं को, सभी वर्गों, सभी धर्मों के लिए वो दे। तो आज मोदी जी और योगी जी ये विजनरी और मिशनरी हमारा वर्क है, इसलिए जनता हम लोगों के साथ आ रही है, इसलिए हम लोग सफल हो रहे हैं।
बहुत शुक्रिया सर BHARat SAMACHar से बात करने के लिए। हमारे साथ कैबिनेट मंत्री संजय निषाद थे। साफ तौर पर जिनका कहना यह है कि samajwadiparty लगातार भारतीय जनता पार्टी पर आरोप लगाती, लेकिन सभी वो आरोप निराधार हैं। लखनऊ से वीडियो जर्नलिस्ट अमरीश के साथ संदीप खेर, भारत समाचार।